So hey guys welcome back to Kings channel. So आज से एक चार या पाँच दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था Maas virus के बारे में बताते हुए। तो बहुत सारे लोगों ने उसको कमेंट किया कि उनको पास भी यही प्रॉब्लम है तो वीडियो बना। तो आज का वीडियो बस इसी के बारे में है। तो इसको हटाना कैसे है और इसके हम इससे इस प्रॉब्लम में हम ओवरकम कैसे कर सकते हैं, तो बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक। सो गाइस, Maas virus आपको पता नहीं क्या है, तो पहले उस वीडियो को पहले जाके देखिए, उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दूँगा और फिर आके इस वीडियो को देखिए, तब भी आपको पता चलेगा। तो इस वायरस को हटाना कैसे है, एक तो इसमें दो प्रॉब्लम आ चुके हैं, एक इसका डेटा करप्ट हो चुका है और दूसरा हमारा को ये वायरस हटने का काम नाम नहीं लिया है। मतलब कोई भी एक ऑर्डिनरी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर इसको रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा है, जैसे कि Windows defender हो गया कुछ वगैरह और कुछ एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो इसको रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हैं इसको हटाने के लिए। तो थ्रेट्स तो दे रहे हैं लेकिन इसको अलाउ कर दे रहे हैं फिर से, क्योंकि ये कुछ मिसलेनियस फाइल्स जो कि ऐड करके फिर से इसको अलाउ कर दे रहे हैं, मतलब ये निकल नहीं रहा है। तो हम इसको निकालेंगे कैसे? तो एक तो इसका बिल्ट इन सॉफ्टवेयर है जो कुछ Maas virus रिकवरी फाइल को कुछ ओपन करके उसमें, तो यार ये इस सब में टाइम वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूब में ऐसे वीडियोस पड़े हैं जो बहुत सारे लोगों को दावा करते हैं कि ये वायरस इस सॉफ्टवेयर से हट जाएगा, तो वायरस इसमें चला जाएगा, तो इससे हम फाइल रिकवरी कर सकते हैं। तो मैंने भी बहुत सारे ट्रिक्स इस्तेमाल कर लिए, लेकिन कि कोई भी काम की चीज़ नहीं है। तो इसमें बहुत सारे वीडियोस ऐसे भी हैं जो इन तो ये लोग बता देते हैं कि आपको वायरस में हटाते कैसे हैं, लेकिन इस, इसमें वायरस हटता नहीं है एक्चुअली। तो वायरस हटता नहीं तो वायरस वहीं रहता है, मतलब इसको डिलीट कर देते हैं वायरस को, लेकिन वो फिर से मल्टीप्लाई होता रहता है। और इसमें कुछ और भी आपके डिस्क जो है, मतलब विंडोज़ ई हो गया, मतलब विंडोज़ सी, मतलब local disk C, local disk D, तो इन सब डिस्क में वो फैलता रहता है और आपके बहुत सारे डेटा को करप्ट कर देता है। तो इसमें आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहली बात, इन सब चक्करों में मत पड़िए। मैं इसमें बता देता हूँ वो वीडियोस में आपको क्या बताते हैं और हम इस वीडियो में क्या करने वाले हैं। तो गाइस एक एक आप तो ध्यान में रख लीजिए, इस वायरस को डिकोड करने की कोई भी सॉफ्टवेयर अभी तक ऑनलाइन में अवेलेबल नहीं है, जहाँ तक मेरी पहुँच है। पता नहीं इस वीडियो के वक्त तो नहीं था, लेकिन इसके बाद में कुछ अपलोड कर दिया था, तो कोई बात नहीं, एक बार आप सर्च कर लीजिए इस वीडियो के बाद अगर देख रहे हैं तो। तो एक बात मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, इसमें आपका डेटा तो जाएगा ही ज़रूर, क्योंकि ये तो ऑलरेडी एनक्रिप्टेड हो चुका है, इसको डिक्रिप्ट करने के लिए की भी हमारे पास नहीं है और इसका सॉफ्टवेयर भी अपने पास ठीक से काम नहीं कर रहा, तो इसका तो एक तो आपको बलिदान देना ही पड़ेगा। लेकिन ये आप ये सिस्टम चूज़ कीजिए, अपना पीसी चूज़ कीजिए, या तो आपका डेटा चूज़ कीजिए। तो यार मेरी मानो अपना लैपटॉप या सिस्टम यूज़ कर लो, क्योंकि डेटा तो बहुत सारा मिल जाएगा। अगर मैं एक सजेशन देता हूँ, अगर आपको बहुत सारा डेटा इंपॉर्टेंट भी है तो एक फोल्डर या पेन ड्राइव बना के, एक मतलब फोल्डर बना के एक पेन ड्राइव में स्टोर कर लीजिए। क्या पता अगले अगले कुछ दिनों के बाद अगर डिक्रिप्ट फाइल आ जाएगी ना, तो तब उसको आप डिक्रिप्ट कर लीजिएगा। तो इसको हटाना कैसे है, तो एक तो बात इसको फॉर्मेट करने का, फॉर्मेट करने का है तो आपको ये डिस्क में फॉर्मेट डायरेक्ट फॉर्मेट नहीं लगा। इसमें कुछ एरर दिखाता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें एरर दिखाता है कि disk has been used for some background process, तो it can not be formatted. तो इसके लिए आपको डायरेक्ट फॉर्मेट की ज़रूरत नहीं होगी। तो इसमें आपको क्या करना चाहिए, चलो मैं पीसी में दिखा देता हूँ आपको। अगर आप विंडोज़ टेन यूज़ कर रहे हैं तो आसानी से पता चलेगा, अगर विंडोज़ सेवन यूज़ करें तो आपको बूटेबल पेन ड्राइव ज़रूरी है, या विंडोज़ एट यूज़ करें तो बूटेबल पेन ड्राइव ज़रूरी है। आपको ओ एस पूरा क्लियर करके आप उसमें बाद ओ एस इंस्टॉल करना है। अगर आप विंडोज़ टेन यूज़ करें तो आपको बूटेबल पेन ड्राइव की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या करना चाहिए इधर।
तो यार जैसे आप देख सकते हैं मेरे Computer स्क्रीन पे मैंने अभी इसको स्क्रीन रिकॉर्ड करने की सोचा, बट अभी तक वो सॉफ्टवेयर ठीक से इंस्टॉल नहीं हुआ तो डाउनलोड हो रहा है, इसलिए मैंने डायरेक्टली आपको यहीं पे यहीं से दिखाने की क्या कोशिश कर रहा हूँ। तो इसमें आपको क्या करना चाहिए, जैसे आप डिस्क फॉर्मेट पर जाएंगे तो मैंने आपको पहले बता दिया होगा नहीं, तो इसमें आपको पहले जाना चाहिए विंडोज़ पे, विंडोज़ पे सेटिंग्स पे चलना चाहिए। सेटिंग जाने के बाद आपको रीसेट पीसी बोल के एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर जाके रीसेट करना है। तो इसमें रीसेट आपको दो बार करना है, एक बार पे आप होगा नहीं तो इसको दो बार करना है। दो बार करने के लिए मैं दिखाता हूँ क्या क्या करना चाहिए। तो मैं इधर टाइप कर देता हूँ आर ई रीसेट, तो रीसेट पीसी पे चलेंगे। रीसेट पीसी में जाने के बाद आपको इधर आ जाना चाहिए, जैसे गेट रीस्टार्ट पे जाना चाहिए। मैं अभी रिस्टार्ट करूँगा नहीं, पर आपको लिखों को दिखा देता हूँ। तो इसमें कीप माई फाइल्स बोल के एक ऑप्शन आएगा, रिमूव एवरीथिंग पे एक ऑप्शन आएगा। तो पहले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, कीप माई फाइल्स पे क्लिक करना चाहिए। इसमें आपके एक फाइल्स लगेंगे, मतलब मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ अभी, इसको नहीं करना। आपको क्यों करना चाहिए, तो इसमें आपको कीप माई फाइल्स में तो फाइल्स रहेंगे आपके, फाइल्स तो कुछ नहीं होगा, लेकिन आपके जो ऐप्स जो रनिंग है, जो बैकग्राउंड ऐप्स जो वायरस की वजह से आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो गए और उस मालवेयर को जो सर्वर पे कनेक्ट कर रहे हैं ना, तो वो ऐप्स क्या होंगे, अनइंस्टॉल हो जाएंगे। तो इससे हमको क्या होगा, जो बैकग्राउंड पर रनिंग जो डिस्क बता रही थी ना एरर, वो आपको नहीं मिलेगा। तो मतलब बैकग्राउंड डिस्क, बैकग्राउंड की मेमोरी जो डिस्क खा रही थी उसको आपको स्टॉप कर देना है। तो वही ये काम करता है। तो नेक्स्ट काम, एक बार रीसेट होने के बाद फिर से आप दो बार रिफ्रेश कर लीजिए। तो एक बार रिस्टार्ट होने के बाद फिर से आप वहीं पे आ जाइए सेम सेटिंग्स पे। तो आपको इधर जाके कीप एवरीथिंग, मतलब एरेज एवरीथिंग एवरी फाइल्स पे जाना चाहिए। एरेज एवरी फाइल्स पे जाने के बाद इसको आपको चेंज सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पे इसको इंश्योर डेटा पे आपको क्लिक करना है। ये डेटा ड्राइवर्स पे आपको क्लिक नहीं करना है, इंश्योर डेटा पे क्लिक करना है। और गाइस एक बात नोट कीजिए, जब आप सेकंड टाइम रीसेट करते हैं ना, तो सेकंड टाइम रीसेट करने के पहले आपको सारे डिस्क को फॉर्मेट मार देना है। सारे डिस्क को फॉर्मेट कैसे मारना है वो तो सिंपल तरीका है, जैसे आप नॉर्मल फॉर्मेट करते हैं, जैसे पेनड्राइव वेनड्राइव होगा, तो आप इस डायरेक्ट जाइए तो राइट क्लिक मारिए तो फॉर्मेट पे जाइए। फॉर्मेट पे जाने के बाद आप डायरेक्ट इधर इधर पे क्विक फॉर्मेट कर दीजिए। तो ये सिंपल से फॉर्मूला है आपको करना चाहिए। तो जैसे आप डायरेक्ट फॉर्मेट मार देंगे, इसके बाद आपको ये तीनों डिस्क को फॉर्मेट मारना है। local disk छोड़ के जितने भी आपके पास डिस्क हैं उन सबको आपको फॉर्मेट कर देना है। फिर आके local disk को कुछ नहीं करना, local disk को कुछ नहीं करना है। तो फिर सेटिंग्स पे आके फिर गेट स्टार्टेड पे जाके फिर आपको और एक बार इसको रीसेट पीसी करना है। रीसेट पीसी लेने के बाद आपको बहुत सारा टाइम लग जाएगा, मतलब इंश्योर डेटा पे क्लिक कर देंगे तो एरेज एवरीथिंग में तो कुछ ऑलमोस्ट ऑल एक वन आवर तो ऊपर ले जाएगा आपको। तो उसके बाद आपको लैपटॉप ओपन करना, लैपटॉप ओपन करने के बाद आपको पहले कुछ नहीं करना, पहले आपको जाके Windows defender ऑन करके कुछ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेना है एंटीवायरस का, जैसे Kaspersky का मैं रिकमेंड करता हूँ। तो गाइस वीडियो थोड़ा लेट हो गई, माफ़ी चाहता हूँ इस वजह से, क्योंकि मैं भी बहुत सारा काम कर रहा था, इसमें थोड़ा बिजी हो गया। तो कोई भी आपको इसमें डाउट हो तो मुझे मेल कर दीजिए, मतलब कमेंट में लिख दीजिए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई कर दूंगा, कोई बात नहीं इससे। तो thank you. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए, बिना Subscribe करे चैनल को मत जाइएगा, इस बहुत मेहनत लगती है इस वीडियो बनाने में और बहुत सारा रिसर्च करना पड़ता है। तो Subscribe कर दो ना यार, और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जिसके पास भी ये वायरस का फाइल है।